Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा कम ऑयल का इंस्टेंट ब्रेकफास्ट की रेसिपी। ये ब्रेकफास्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, टेस्ट में भी अमेजिंग है, बनाना भी आसान है और साथ में इसमें ऑयल का बहुत कम यूज़ हुआ है। अगर आपको ब्रेकफास्ट में कम मेहनत करनी है, साथ में ऑयल का बहुत कम यूज़ करना है, तब आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे लेनी है आधा कप सूजी। तो सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, बारीक वाली हो या फिर मोटी वाली हो। इसके बाद लेंगे आधा कप दही। इसके बाद नमक जाएगा, एक चम्मच जाएगी चीनी। नमक और चीनी दोनों का यूज़ करना है, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। अब हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा पानी, यानी कि करीबन एक कप इसमें पानी लग जाता है और अच्छे से मिलाएंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी सी हमें पतली रखनी है, इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और मिक्स करते जाएं। तो ये देखिए अब ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, इससे भी पतला चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैंने और डाला, अच्छे से मिक्स किया। ये देखिए इस तरह से। अभी हम इसे रखेंगे 10 मिनट के लिए और अगर लगेगा बाद में कि हमें इसमें और पानी मिलाना है तब हम पानी मिला देंगे, क्योंकि सूजी जो है बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करती है। तो इसे अभी हम ढक देते हैं और 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारा जो लिक्विड है अच्छे से सेट हो रहा है, हम यहाँ पे बना लेते हैं चटनी। चटनी बनाने के दो हरी मिर्च डालें, इसके बाद एक इंच अदरक, धनिया पत्ता आधा कप और साथ में डाल देंगे मूंगफली। तो यहाँ पे तीन बड़ा चम्मच मूंगफली डाल दें, आधा चम्मच नमक और दो चम्मच नींबू का रस। तो आप चाहें तो मेज़र करके डाल दें या फिर ऐसे आधा नींबू कट करके डाल दें। और अब जाएगा तीन चम्मच पानी और अब हम इसका ढक्कन बंद करेंगे और इसे अच्छे से पीस के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चटनी बनके तैयार है। इसे रखते हैं साइड में और यहाँ पे हम ये हमारा लिक्विड चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आप कंसिस्टेंसी इसकी एकदम परफेक्ट है, इसमें हमें पानी वगैरह नहीं मिलाना है। अब हमें जो ये लिक्विड है उसे स्मूथ करना है। स्मूथ करने के लिए हम इसे एक बार ग्राइंडिंग जार में डाल के पीस लेंगे। तो इसे एक बार ग्राइंडिंग जार में मिक्स करके अच्छे से पीस लें। आप चाहें तो विस्कर का यूज़ करके इसे विस्क कर सकते हैं या फिर इसे पीस लें अगर आपको कम मेहनत करनी है। तो ये देखिए हमारा लिक्विड एकदम तैयार है। कंसिस्टेंसी देखिए एकदम स्मूथ, एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें डाल देंगे एक पैकेट Eno. Eno डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, करीबन एक चम्मच, जैसे कि ये एक्टिव हो जाएगा और हमारा नाश्ता जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बनेगा, सॉफ्ट बनेगा और जालीदार बनेगा। आप चाहें तो यहाँ पे सोडे वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Eno से आपको रिजल्ट ज़्यादा जल्दी मिलेगा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसके appam बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने बहुत कम ऑयल डाला है। इसी को हम तवे पे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे ऑयल जो है वो एक ही बार लगेगा। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तब एक बार ऑयल लगाएं, इसके बाद सारे appam ऐसे ही बन जाएंगे, क्योंकि जो तवा है वो एकदम बढ़िया से नॉन स्टिक हो जाएगा। तो यहाँ पे एक चम्मच भर के हम ये बैटर डाल देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से फैला देंगे। तो हल्का सा फैलाएगा, ये अपने आप ही फैल जाता है। अब इसे ढक देंगे, दो मिनट हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए आप हल्का सा फूल गया, इसमें जाली बन के। अब हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे।
ऑयल लगाने के बाद इसे हम थोड़ा सा पलट देंगे। तो ये देखिए बहुत आसानी से पलट जाता है, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और इसमें ऑयल भी बहुत कम लग रहा है। तो ये मैंने पलट दिया। पलटने के बाद वापस से सेम प्रोसेस से हमें पकाना है। तो इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम करके इसे हम पका लेंगे। आप चाहें तो तवे को साइड से करके भी पका सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, Appam बनके तैयार है। निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस से सारे Appam बना लेने हैं। तो ये हमारे गर्मा गर्म Appam बनके तैयार हैं। इन्हें हम एक प्लेट में सर्व करते हैं। तो ये देखिए बनाना इसे बहुत आसान है और इसके साथ आप सर्व करें ये मूंगफली की chutney, इसके साथ इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगेगा। तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी एक बार ब्रेकफास्ट में ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बनाने में भी आसान है। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है। मैं इसे दबा के दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए आप देखने से लग रहा हो एकदम सॉफ्ट बना है, स्पंजी बना है। तो फ्रेंड्स आप एक बार ये नाश्ता बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं ऐसी एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।